आपने स्वामी Dayanand Saraswati के बारे में सुना ही होगा। Arya Samaj के संस्थापक हुए, जो एस राधाकृष्णन थे, उन्होंने बोला था कि वो एक आधुनिक भारत के निर्माताओं में से एक हैं Dayanand Saraswati. उनके कुछ विचार भी क्रांतिकारी थे। हालाँकि उन, उन्होंने लगभग सब धर्मों को नकारा। उनकी उस चीज से मैं सहमत नहीं हूं। जितने भी हिंदू धर्म के अलावा धर्म हुए, उन्होंने सबको लगभग गलत ही बताया, सबके संस्थापकों को गलत ही बताया। परंतु कहीं ना कहीं एक संत के मन की निर्मलता क्या होती है, इसका उदाहरण आपको इस कहानी से मिलेगा, जो कि मैं आपको कल बताऊंगा। हुआ क्या कि Dayanand Saraswati के जीवन पर कई बार हमले हुए, कई बार उनको मारने की कोशिश की गई, अक्सर जहर देके, पर वो हमेशा बच जाते थे। किसी ना किसी कारण से। कुछ लोगों का मानना था कि वो हठ योग बहुत अधिक करते थे, जिससे शरीर की एक संरचना भिन्न थी और जिससे वो बच पाए। परंतु एक बार राजा जसवंत सिंह के यहाँ, जोधपुर या जयपुर के राजा, मुझे भी इतना स्मरण नहीं, उन्होंने Dayanand Saraswati को बुलाया। राजा का मन था कि मैं भी आर्य समाजी हो जाऊं और इनसे दीक्षा लेकर इनके मार्ग का अनुसरण करूं। स्वामी Dayanand Saraswati वहां पहुंच गए। उनको रुकने के लिए, ठहरने के लिए उनके लिए श्रेष्ठतम व्यवस्था की गई। तो वो बिना बताए राजा के कक्ष में चले जाते हैं। उस समय राजा एक नर्तकी के साथ होता है, जो कई लोगों का मानना था जो एक वेश्या भी थी। उसका नाम था नन्ही जान। <laughs> जैसे ही Dayanand Saraswati ने राजा को उस भाव में देखा, उन्होंने कहा, यदि सत्य में मेरे मार्ग का अनुसरण करना चाहते हो, यदि आर्य समाजी बनना चाहते हो, आर्य का अर्थ होता है भद्र, यदि वास्तव में एक वैसा राजा बनना चाहते हो, वैसा व्यक्ति बनना चाहते हो, तो इस, इसको छोड़ दो, ये तुम्हारे पथ में बाधा बनेगी।
अब वो जो नर्तकी थी उसको बहुत बुरा लगता है, नन्ही जान, उसको बहुत गुस्सा आता है। उसको लगता है ये कौन होता है मेरे और राजा के बीच में आने वाला, साधु होगा अपने घर में होगा, ये कौन होता है बताने वाला कि मैं राजा के लिए ठीक नहीं हूं, कि मैं राजा के पथ में, उसके आध्यात्मिक पथ पे, उसके कर्म क्षेत्र में बाधा बनूंगी। वो क्या करती है, और ये सत्य घटना है, जो Dayanand Saraswati के लिए भोजन बनाते हैं, भंडारी जो होता है, जो रसोईया होता है, उसके पास चली जाती है, उसको थोड़ा पैसा दे देती है, थोड़ी अपनी बातों में फंसाकर। शीशा होता है उसको पीसा होता है, एकदम बहुत ही महीन, कहती दूध में डालकर आज रात को पिला देना, इसको पता चलेगा कि इसने किसको रास्ते से हटाने की कोशिश की है। वो जो रसोईया है वो मान जाता है। अब स्वामी Dayanand Saraswati दूध में अपना काजू बादाम इत्यादि पीस कर पीते थे। अब वो चीज़ तो घुलती नहीं है दूध में, यदि आपने कभी काजू बादाम खाए हो तो आपको पता होगा। अब जब उनके दूध में शीशा जो है वो एकदम महीन पीस कर डाल दिया गया, जो कि घुला नहीं, Dayanand Saraswati तो स्वप्न में भी ये कल्पना नहीं कर सकते थे कि मेरा अपना रसोईया, उसका नाम जगन्नाथ था, कि वो मेरे साथ कुछ ऐसा सोच भी सकता है, करने की तो बात छोड़ो। शिष्य था, इतने वर्षों से सेवा में था। उन्होंने वो दूध पी लिया। जब दूध पी लिया तो अगले दिन वो बीमार होना शुरू हो गए, क्योंकि जगह-जगह वो शीशे ने काट दिया था अंतरों को, और उससे उनको अल्सर्स होने शुरू हो गए भीतर। डॉक्टर्स बुलाए गए, इलाज हुआ, परंतु उनकी परिस्थिति जो है बिगड़ती चली गई। जो रसोईया था उसको स-, समझ आता है कि उसने कितनी भारी गलती कर दी। स्वामी दयानंद के पास जाता है और कहता है मुझे क्षमा कर दीजिए, आपकी बीमारी का कारण ये शीशा है जो मैंने पीस के आपके दूध में डाल के आपको पिला दिया था। यदि डॉक्टरों को ये बात पता चल जाए तो शायद वो कुछ वैसा इलाज कर सकें, क्योंकि किसी को समझ ही नहीं आ रहा था कि कारण क्या है।
तो उसने बोला कि वो जो औरत थी उसने मुझे ये शीशा दिया था। कोई भी व्यक्ति जिसके साथ ऐसा हो जाए, यदि आप स्वामी दयानंद की जगह पर हो एक क्षण के लिए, आप क्या कहोगे उस रसोइये से? क्या आप उसको उसको हंस के बोलोगे कोई बात नहीं, थोड़ा बड़े पीस वाला डालना था, पता ही नहीं चला? या आप उसको कहोगे कि मैं तो जा रहा हूं, तुझे नहीं छोड़ूंगा? या आप उसको कहोगे तुझे नौकरी से निकाल रहा हूं और राजा को भी बता रहा हूं, सख्त से सख्त जो है सजा तुम्हें होनी चाहिए। कितना क्रोध आएगा ना मन में। जीवन में आपने कुछ सोचा था मैं करूंगा, आप एक क्रांति के पथ पर थे, पूरा देश आपको जानता था, आप इतनी विशिष्ट विशेष जो है एक अ, समाज में वो ला रहे थे, क्रांति ही शब्द मेरे मन में आता है बार बार। और एक अदना सा व्यक्ति जिसकी कोई सत्ता नहीं, आपको खत्म कर दे, कितनी व्यर्थ सी बात लगती है। ऐसा नहीं कि वो युद्ध के मैदान में वीरगति हुए, वीरगति को प्राप्त हुए। एक सेवक जो एक ऐसी नर्तकी की बातों में आया जिसको जानता भी नहीं था, उसने एक संत को, अपने गुरु को, एक क्रांतिकारी को, एक समाज सुधारक को, एक समाज सेवक को खत्म कर दिया। तो वो पीड़ा से जो है करा रहे हैं, Dayanand Saraswati जो हैं पीड़ा से करा रहे हैं। और उन्होंने, जानते हैं उस जगन्नाथ को क्या बोला? मेरे पास, उन्होंने कहा, धन की एक थैली पड़ी है और एक यहां है, एक जहां उनका स्थान था वहां है, उसको लेकर चुपचाप यहां से निकल जाओ, क्योंकि यदि तुम हाथ पड़ गए तो तुम्हारी जान नहीं बख्शी जाएगी, तुम्हें फांसी की सजा निश्चित है और राजा स्वयं तुम्हें वो सजा देगा। इसलिए तुमने जो करना था कर दिया, अब तो कुछ हो नहीं सकता। जो गलती होनी थी वो हो चुकी। मेरा काल, मेरी मौत, मेरी मृत्यु ऐसे ही आनी थी तो ऐसे ही सही, और तुम मुझे और दर्द में शायद देख भी ना पाओगे, इसलिए तुम अभी चले जाओ। उन्होंने अपने रसोइयों को वहां से भेज दिया। वो भी शुक्रिया करके धन लेके निकल गया वहां से।
अब आप ही मुझे बताइए, जिस व्यक्ति का मन इतना निर्मल हो, क्या प्रकृति उसको हर अवस्था में विशेष शक्तियाँ और सिद्धियाँ नहीं देगी क्या? इतनी निर्मलता होनी मन में कि महात्मा गांधी ने तो बोला था कोई एक गाल पर तमाचा मारे दूसरा आगे कर दो, ये तो उससे कई कदम आगे चले गए। क्या मेरा कहने का अर्थ यह है कि आपके साथ अन्याय हो रहा हो और आप सहते रहो? कतई नहीं। मेरा कहने का अर्थ मात्र इतना सा है, अन्याय या न्याय की बात जो है बाद में आती है। पहले मूल जो है वो ये है कि जो भी आप अपने मन में भाव रखते हो उसके लिए उत्तरदायी आप स्वयं हो और केवल आप हो। तो जब मनुष्य को आध्यात्मिक पथ पर भगवान के प्रति निरंतर वो भाव नहीं महसूस होता या सिद्धि की प्राप्ति नहीं होती, उस समय वो ये तर्क या वितर्क नहीं कर सकता कि मैं तो इसलिए दुखी हूँ, मैं तो इसलिए क्रोध में हूँ, मैं तो इसलिए ईर्ष्या के भाव में हूँ, मेरे मन में द्वेष इसलिए है क्योंकि दूसरा मेरे साथ ऐसा कर रहा है। उसका कोई मायने नहीं है, वो कुतर्क हो गया। दूसरे की दूसरा जाने, आप अपनी बताओ। अगर आप एक डॉक्टर के पास जाते हैं और आप कहते हैं, देखिए डॉक्टर कहता है आपको डायबिटीज़ है, आपको ब्लड प्रेशर है, आपका वज़न भी बहुत अधिक है। आप बोलिए देखिए मैं तो बहुत ज़्यादा ध्यान रखता हूँ अपनी सेहत का, पर हमारे घर में रिश्तेदारों का बहुत आना जाना रहता है, कभी पूरी कभी गुलाब जामुन, ये चीज़ें जो है निरंतर बनती रहती हैं, कभी चने और कभी बढ़िया रायता और कभी सूजी की खीर या कभी और अच्छे अच्छे पकवान मैं और ले दूँ नाम, नाश्ते में आपको अच्छा लगेगा, या मतलब शाम के भोजन में जो भी कहा जाए, तो <laughs> कल के नाश्ते में कह लिया जाए। और आप उस डॉक्टर को ये बोलो कि मैं इसलिए मोटा हो रहा हूं, मैं इसलिए बीमार हो रहा हूं क्योंकि दूसरा मुझे खिलाए जा रहा है। हो सकता है आपकी बात सत्य हो, हो सकता है आप 20 या 40 वर्ष के एक युवक ना होकर 2 साल के बच्चे हो, आपके मुंह में कोई ठूस रहा है, परंतु उसका फल कौन भुगत रहा है? आप।
जो आप खा रहे हो, दो प्रकार से फल भुगत रहे हो, तो उसका खा रहे हो जो खाना नहीं चाहते, दूसरा वो खा रहे हो जो खाना नहीं चाहते, उसका भुगतान तो आप ही को करना है ना। तो जो भी हम ग्रहण करते हैं, जो भी धारण करते हैं, भावना के तौर पर, शब्दों के तौर पर, कर्मों के तौर पर, कारण उसका कोई भी हो, उसका उत्तरदायित्व जो है हमारे ऊपर ही होता है। इसलिए भगवान ने बार-बार बोला है कि स्थित प्रज्ञ वो है जो आ, सम रहता है हर भाव में, जो शीत और उष्ण में, शीत उष्ण दुखेशु तथा मान अपमान यो, ठंडी में गर्मी में, मान में अपमान में, मित्र और अरि पक्ष में, जो एक समभाव में रहे, क्योंकि संभव नहीं ना सब आपके मित्र हो जाएं। बहुत पहले हमने आपको गालिब का वो सुनाया था ना, गालिब वाइज बुरा कहते हैं तो कुछ बुरा नहीं, वाइज बुरा कहते हैं तो कुछ बुरा नहीं, ऐसा भी है कोई जिसे सब अच्छा कहें? कोई भी नहीं है ऐसा। सबके क्रिटिक्स होते ही हैं। आप अच्छी से अच्छी चीज़ कर लो। अब जो हमारे बारे में अच्छा नहीं बोल रहे, जो हमारे साथ अच्छा व्यवहार नहीं कर रहे, जो हमारे बारे में अच्छा, हमारे बारे में अच्छा भाव नहीं रख रहे, क्या आप वास्तव में अपने मन की, अपनी आत्मा की ऊर्जा और तप उस व्यक्ति को देना चाहते हो जिसके बारे में हम सोच रहे हैं, उसको हम अपनी ऊर्जा दे रहे हैं? क्या आप उस दैत्य को वास्तव में अपने जो है तप को देना चाहते हो, उस दानव को? मुझे तो नहीं लगता। तो जब मन में ऐसा भाव आए, उस समय <clears throat> उस समय कुछ चीजें जो पहले करनी होंगी ताकि मन में ऐसा भाव आए ही ना, या बहुत कम समय के लिए, एक दो साल के लिए, <laughs> एक दो क्षणों के लिए। उस समय जो करना है उसमें एक जो समाधान है वो हमने पहले ही बताया है। अपने आप को पूछना है, मैं जानता हूं मेरा मन कुछ ना कुछ तो सोचता रहता है हर समय। यदि इस क्षण में मैं इस व्यक्ति के बारे में या इस स्थिति के बारे में या परिस्थिति के बारे में ना सोच रहा होता तो मैं क्या सोच रहा होता?
अगर मान लीजिए ये घटना ना हुई होती, ये व्यक्ति ना होता, तो ये तो है नहीं कि मैं मुस्कुराता हुआ खाली मन से वहाँ बैठा होता। कुछ ना कुछ मेरे मन में चल रहा होता, और यदि मुस्कुरा भी रहा होता, कुछ चल रहा होता, वो क्या होता? कभी भी आप करके देख लेना, कुछ ही क्षणों में मन जो है बदल जाएगा। और जैसे ही मन बदला, फिर अपनी एकाग्रता को, अपनी चेतना को उस ओर लगाकर रखना है, क्योंकि कुछ अंतराल तक चिंतन से हटाना है, फिर हट जाएगा। जिस प्रकार अग्नि के पास बैठकर यदि आपको पसीना आ रहा है, गर्मी लग रही है, और आप चिंतन करते रहो, काश ये अग्नि से मुझे इतना गर्मी ना लगती, कितना अच्छा होता यदि मुझे इतना पसीना ना आता, कितना अच्छा होता ये अग्नि यदि यहाँ ना होती। उठ के चले जाओ, दूर हो जाओ उस अग्नि से जो अग्नि आपको तपा रही है, जो भाव आपको तपा रहा है, उससे दूर होने का ये एक सरल सा मार्ग है। और कुछ चीजें जो हैं पहले होनी चाहिए ताकि वो भाव आए ही ना। सत्यनिष्ठ होना उनमें से एक है। और बुद्ध ने कहा कि सम्यक दृष्टि होना बहुत आवश्यक है। अहिंसा के पथ पर मनुष्य हो सकता है, सत्य के पथ पर हो सकता है, पर यदि उसमें सम्यक दृष्टि अर्थात राइट व्यू नहीं है, वो अज्ञान में जी रहा है व्यक्ति, उसको अपना सब भाव सच ही लगेगा, सत्य ही लगेगा, उसको लगेगा मेरे मन में आया है ठीक ही होगा, क्योंकि मैं जानता हूँ जीवन जीने का सही ढंग क्या है। जो दूसरा व्यक्ति जीना चाह रहा है वो ठीक नहीं हो सकता। यदि वो नहीं है तो भी मन का निर्मल होना मुश्किल है। और सब बातों से बड़ी बात यदि स्मरण में रखनी हो तो यही रखना कि ये जो समाज है, ये जो विश्व है, ये स्वार्थ से जुड़ा होता है, इसको आपसे कोई लेना देना नहीं है। इसलिए इतने बड़े भ्रम में मत जीना कि समाज शायद मुझे चाह रहा है, मेरी पूजा कर रहा है या मेरी स्तुति कर रहा है, मेरे लिए कुछ अच्छा बोल रहा है। ऐसा कुछ नहीं है, किसी के लिए भी नहीं है। उसको केवल मतलब है आप उसको क्या दे सकते हो। यदि उसको वो चाहिए और आप दे रहे हो, आप उस समाज के लिए अच्छे हो।
यदि उसको जो चाहिए आप नहीं दे रहे हो, आप उस समाज के लिए बुरे हो। तो जिसकी दृष्टि में हम बुरे हैं, उस व्यक्ति को लेकर चिंतन करना या उस घटना को लेकर चिंतन करना कितनी भारी मूर्खता है, आप स्वयं ही देखिए। क्योंकि आपसे कोई संबंध ही नहीं है, ये समस्त संबंध जो है स्वार्थ से बंधे होते हैं। उसी को हम जो मर्जी संज्ञा दे दें। व्यक्ति सोचता है मैं फला व्यक्ति के बिना जी नहीं सकता। प्यार में ऐसा ही होता है ना, कितना बड़ा भ्रम होता है। यदि वही व्यक्ति बीमार पड़ जाए तो बहुत दुख होता है। पति यदि बीमार पड़ जाए या पत्नी यदि बीमार पड़ जाए तो सब मंदिरों में जाएंगे, सब, सब जगह सब प्रकार के उपाय करके व्यक्ति देख लेगा कि ये व्यक्ति ठीक हो जाए, ये व्यक्ति ठीक हो जाए, व्यक्ति ठीक हो जाए। परंतु रोग यदि ऐसा हो कि पता चले व्यक्ति मृत्यु की ओर जा रहा है, तो जो पीछे रह जाता है वो क्या करता है? वो पहले ही मानसिक तौर से अपने आप को तैयार करना शुरू कर देता है कि अब इसका तो जाने का टाइम आ गया, क्या करें, दुख की बात है, पर चलो बैंक अकाउंट वगैरह नॉमिनेशन सब प्रॉपर है कि नहीं, विल वगैरह लिख रखी है, वसीयत वो देख ली जाए, नहीं तो बाद में मुश्किल होगी। बड़े दुख की बात है, ये व्यक्ति जा रहा है, बेचारा अच्छा था, पर चलो अब ज़िंदगी तो जीनी ही है, आज आलू गोभी खाएंगे और मटर पनीर बनाएंगे। क्या कोई किसी के, किसी के विरह में मरता है? नहीं, परंतु जहां जहां प्रेम होता है हर कोई सोचता है मैं तो अवश्य मर जाऊंगा, लेकिन ऐसा होता नहीं। क्यों? क्योंकि, और मैं किसी नकारात्मक दृष्टिकोण से नहीं कह रहा ये स्वार्थ के संबंध हैं, ये स्वयं का अर्थ, जब तक मन को किसी से शांति प्राप्त होती है मन उसका बन के रहता है। जैसे ही वो भाव चला जाता है मन भी कहीं और चला जाता है। तो मन को निर्मल रखने के लिए ये सम्यक दृष्टि होना, ये ज्ञान होना नितांत आवश्यक है कि आपके पैदा होने से पहले भी पृथ्वी वैसे ही घूम रही थी जैसा कि आपके जाने के बाद घूमेगी। इसलिए आप किस चक्कर में घूम रहे हो उस पर विचार किया जाए। पृथ्वी की, ब्रह्मांड की, समाज की, वो अपनी स्वयं देखेंगे। यदि आप लोकप्रिय होना चाहते हो, यदि आप चाहते हो सब आपसे प्रेम करें, तो सत्य छोड़ो, जो कोई दूसरा सुनना चाहता है वो बोलो। दूसरा आपसे प्रेम करेगा, दूसरा आपको अच्छा मानेगा, उससे कोई लेना देना नहीं आप सत्य बोल रहे हो या नहीं। जो दूसरा सुनना चाहता है उसको वो सुना रहे हो या नहीं।
तो साधना के पथ पर आप ये तय कर लो कि आपको दोनों में से क्या ज़्यादा प्रिय है। एक कि सब आपसे बहुत प्रेम करें, आपकी स्तुति करें, या दो, आप मन निर्मल रखकर सत्यभाषी होकर अपने पथ पर अग्रसर रहें। अच्छा बोल सकते हैं सबके बारे में, पर झूठी तारीफ करने की आवश्यकता नहीं। पर यदि कुछ अच्छा नहीं है बोलने को तो बुरा भी बोलने की आवश्यकता नहीं। यह भी कहने की आवश्यकता नहीं आप बेकार हो, कुछ प्राप्त नहीं होगा उससे।